नमस्कार दोस्तों, एक बार माता लक्ष्मी भगवान विश्णू से मिलने के लिए जाती है और कहने लगती है। प्रभू, जब मैं आपसे मिलने के लिए आ रही थी तो मेरी नजर मृत्यू लोक पर पड़ी। वहाँ मैंने देखा कि तीन स्त्रियां जो आपस में सहेली थी, उनमें से दो स्त्रियों विधुआ होकर के दुखी जीवन जी रही थी, जबकि एक स्त्री सुहागन होकर के अपने पती के साथ सूखी जीवन जी रही थी। प्रभू, ये बात मेरी समझ में नहीं आई, ये मेरे मन में तीन प्रश्ण उठने लगे हैं। अब मैं आपसे यह चाहती हूँ कि आप मेरे तीनों प्रश्णों के उत्तर दे करके मुझे संतुष्ट करने की कृपा करें। मित्रों, इस प्रकार माता लक्ष्मी की बात को सुनकर भगवान विश्णु कहते हैं कि लक्ष्मी तुम मुझे अपने तीनों प्रश्णों को बताओ, मैं तुम्हें तुम्हारे प्रश्णों के उत्तर दे करके पूरी तरह संतुष्ट करने का प्रयास करूँगा। तब माता लक्ष्मी कहती है, प्रभु मेरा पहला प्रश्ण है कि कौन सी स्त्री समय से पहले विधवा हो जाती है। मेरा दूसरा प्रश्ण है कौन सी स्त्री को जीवन में कभी सुख नहीं मिलता और मेरा तीसरा प्रश्ण है कौन सी चीजें ऐसी हैं जो एक पत्नी अपने पती को मांगने से भी नहीं देती। पती को सुनने वालों को आधा अधूरा ही ज्ञान पराप्त होता है। जो जीवन में कभी काम नहीं आता, क्योंकि तुम्हारे तीनों प्रश्णों के उत्तर इसी छोटी सी कहानी में समाए हुए हैं। यदि तुमने ध्यान से सुना, तो तुम्हारे तीनों प्रश्णों के उत्तर तो अवश्य मिलेंगे और तुम्हें संतुष्टी प्राप्थ होगी मित्रो माता लक्ष्मी कहती है प्रभु से की आपकी बात से सहमत हूँ आप कहानी शुरू करो मैं कहानी को पूरी मन से सुनूँगी और जब तक आप कहानी बोलेंगे तब तक मेरा मन किसी दूसरे स्थान पर नहीं जाएगा तो मित्रो कहानी शुरू करने से पहले मेरा आप सभी से अनुरोध है कि आप हमारे प्राचीन ज्यान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और कहानी के अंत तक बने रहे क्योंकि आज की कहानी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है तो चलिए आज कुछ नया सीखने वाले है भगवान विश्नु कहते हैं हे लक्ष्मी सबसे पहले मैं तुम्हें उस स्त्री की कहानी सुनाता हूँ जो सुहागन बनकर के सुखी जीवन जी रही है जिस सुहागन स्त्री की तुम बात कर रही हो वह स्त्री एक राजा के नौकर की पत्नी है और जिस नौकर की वह पत्नी है उस नौकर को अपनी पत्नी पर पूर्ण विश्वास और भरोसा है कि वह पतिवरता है जिसकी महिमा वह अपने साथियों में बार-बार करता है अब देखो एक दिन की बात है उस राजा के नौकर ने अपनी पत्नी की प्रशंसा इतनी की यह बात धीरे-धीरे फैलते हुए राजा के दर्बार तक पहुँच गई फिर तो राजा ने अपने नौकर को बुलाया और उस नौकर से कहा कि तुम हर किसी से कहते हो कि तुम्हारी पत्नी पतिवरता है क्या वास्तव में आपकी पत्नी पतिवरता है क्या आपको पूर्ण विश्वास है इस प्रकार राजा की बात सुनकर के नौकर कहने लगा महाराज मुझे पूरा विश्वास है और पूरे से भी आगे विश्वास है कि मेरी पत्नी पूरी तरह पतिवरता है अब इस समय पर राजा का महामंत्री कहने लगता है, यदि मैं तेरी पत्नी का पतिवरत धर्म खंडित कर दू, तो तुझे क्या सजा मिलनी चाहिए? फिर तो नौकर ने कहा, यदि तुम मेरी पत्नी का पतिवरत धर्म खंडित कर देते हो, तो महाराज मुझे फांसी लगा द अब उधर वह राजा का नौकर भी मंत्री से कहता है यदि महाराज ये मेरी पत्नी का पत्नी वरत धर्म खंडित नहीं कर पाए तो इनको सजा क्या मिलनी चाहिए तो राजा ने कहा कि मंत्री को भी फांसी की सजा दी जाएगी फिर भगवान विश्णु कहते हैं लक्ष्मी मं मंत्री ने स्वीकार कर लिया और नौकर से पूछा कि क्या वस्तु लाओ जिसे तो मानें कि मैं तेरी पत्नी का धर्म खंडित करने में सफल हुआ तो नौकर ने कहा मंत्री यदि तुम मेरे घर से जाकर के मेरे विवाह के समय पर मुझे एक चैन मिली थी और एक पठका मिला अब शर्त स्वीकार हो जाने के बाद में महामंत्री शेहर में जाता है और एक दलाल ओरत से जाकर मिलता है वो दलाल ओरत हमेशा एक दूसरे से भेदने का काम करती थी और जो काम कोई नहीं कर पाता वह काम करने में सक्षम थी फिर इस प्रकार उस मंत्री ने उस दलाल औरत को अपने स्वार्थ के लिए बुलाया और दलाल औरत से कहा कि देखो इस नाम का एक व्यक्ती है एक व्यक्ती उससे मेरी शर्ट लगी है और फिर उसने उसे शर्ट के बारे में उसको सारा कुछ बता दिया, फिर बहादुरी से कहने लगा, तुम कैसे भी करके उस स्त्री से मेरा संपर्क करवा दे, तुझे जितना धन चाहिए, मैं उतना धन दूँगा, इस प्रकार मंत्री की बात सुनकर के दलाल औरत कहने लगी, भाई तो मुस औरत के बारे में बात मत करो, वा औरत पूरी तरह से पतिवरता है, तेरी ओर थूके भी नहीं, तेरी शकल भी नहीं देखेगी, और उनके परिवार के व्यक्ति खुंखार है, तेरी खाल उतार लेंगे, तो मंत्री कहने लगा, ठीक है, यदि तु मेरा उससे संपर्क नहीं करवा सकती है, तो एक काम कर दें, उसके घर जाकर के चैन और कतार चुरा कर ला दे, और उसकी पत्नी के गुपतांग के पास में, यदि कोई चीहन हो, तो वह भी मुझे देख करके, बता दें, फिर मैं तुझे मुह मांगा इनाम दूँगा, ये बात दलाल ओरत की समझ में आ गई, और उसने कहा, ठीक है, मैं तुम्हारा काम अवश्य करूंगी, नौकर शेहर में रहता था, दलाल ओरत, नौकर के घर जाती है, उसकी पत्नी से जाकर बोलती है, बेटी, मैं तेरी पती की बुआ हूँ, मैं कई वर्षों के बाद आई हूँ, फिर उ अब भगवान विश्नु कहते हैं, लक्षमी, इस प्रकार्व दलाल ओरत, उस पती वरतास्त्री के साथ में दो दिन तक रुकी, जिस समय वह स्त्री सनान करने लगी, तो दलाल ओरत उठकर के उस पती वरता के कमर रगड़ने लगी, उस पती वरतास्त्री ने बहुत मना किय फिर भी वह नहीं मानी और कहने लगी तुम मुझे तो बेटी से भी प्यारी लगती हो तो मना मत करो काफी दिनों के बाद में मेरी तुम्हारी मुलाकात पहली बार हुई है अब ऐसा कहकर के दलाल औरत मुक पर हाथ फिराने लगी फिर आखों को धोने के बहाने से उस दुती ने उसे पतिवरतास्तरी की आखों पर पानी मार दिया और उसे स्तरी की आखें बंध हो गए इस प्रकार गुपतांग के पास में जांग पर तिल था जो दलाल औरत ने देख लिया बस उसका काम बन गया, उधर सनान करने के बाद में जब वह पतिवरतास्त्री रसोई में खाना बनाने गई तो दलाल उरत को मौका मिल गया और उसने चैन और कतार उस नौकर के घर से चुरा ली और वहां से एकदम से भाग गई और जाकर के दलाल औरत ने ववचैन और कतार मंत्री को दे दिये और उस पतिवरतास्त्री के जांग पर तिल की निशाने भी बता दिया मंत्री सीधा राजा के दर्बार में पहुँचा और राजा से जाकर कहा महाराज मैं नौकर की पत्नी के साथ में दो दिन बिताए और यह चैन तथा कतार उसी के हाथों से लेकर आया हूँ फिर तो राजा ने दर्बार लगाया और नौकर को बुलाया तथा महा मंत्री से सभा में सोने की चैन और कतार नौकर को दिखाने के लिए कहा फिर राजा की आग्यापाकर के मंत्री ने उस नौकर को चैन और कतार दिखाई और उसकी पत्नी की जांग पर तिल भी बताया तो नौकर मान गया कि वास्तव में आज मेरी पत्नी ने अपना पतिवरत धर्म पूरी तरह से भंग करवा लिया भगवान विश्नु कहते हैं लक्ष्मी फिर तो राजा ने फांसी का दिन 15 दिन के बाद में रख दिया और कहा कि नौकर को 15 दिन के बाद में फांसी पर चढ़ाया जाएगा और इस प्रकार से नौकर से उसकी अंतिम इच्छा पूछी तो नौकर ने कहा कि मैं अपनी पत्नी से अंतिम बार मिलना चाहता हूँ इस प्रकार राजा ने उस नौकर को आज्ञा दी कि ठीक है तुम अपनी पत्नी से मिल सकते हो फिर नौकर अपने घर गया और अपनी पत्नी से कहा कि आप मेरे साथ में बहुत बड़ा विश्वास घात किया मैंने आपके विश्वास पर मंत्री से ऐसी शर्ट लगाई थी कि राजा के दर्बार में राजा के सामने मैंने कहा था कि मेरी पत्नी का पतिवरत धर्म कोई नश्ट कर दे, तो मुझे फांसी लगा देना अब मुझे पंद्रह दिन के बाद में फांसी लगा दी जाएगी, मेरे साथ विश्वास घात करके तुमने ठीक नहीं किया उसे पतिवरत अस्त्री ने अपने पती को सारी बात बताई, मगर उसे विश्वास नहीं हुआ और फिर नौकर राजा के दर्बार में पहुँचा, तो राजा फिर उसे कैद में डलवा दिया गया अब उधर नौकर की पतिवरता, धर्म पत्नी ने परमात्मा को याद किया और अपना भेश बदल कर के राजा के दर्बार में गई और राजा से नाच दिखाने की आग्या मांगने लगी, क्योंकि वहस्त्री बहुत ही सुन्दर थी, और उधर राजा शौकीन होते हैं इसलिए राजा ने आग्या दे दी कि सभी मंत्री आदी उपस्थित होकर के इस सुन्दरी का नाच करवाने की पूरी व्यवस्था करे भगवान विश्नु कहते हैं, लक्षमी, फिर तो सब मंत्री महामंत्री राजा आदी दर्बार में उपस्थित हुए और फिर उस नौकर की धर्मपत्नी ने जब नाचना शुरू किया, तो राजा को उस स्त्री का नाच बहुत ही सुन्दर लगा और फिर राजा ने कहा, तुम मुझसे क्या मांगना चाहती हो, तुम जो भी मांग मांगोगे, मैं तुम्हें वही धूंगा फिर उस नौकर की पतिवर्ता श्त्री ने कहा, महाराज, आपकी सभा में मेरा चोर है, जिसने मेरे रुपए लिये थे, मगर आज तक वापस नहीं दिये, उसे फांसी की सजा दे दीजिए तब राजा ने कहा, ठीक है, बताओ, मेरे दर्बार में तुम्हारा चोर कौन है, उसका नाम क्या है, मैं उसको फांसी की सजा अवश्य दूँगा भगवान विश्णु कहते हैं, फिर उस नौकर की पतिवरता, स्त्री ने कहा, महराज, आपका मंत्री मेरा चोर है, आप इनको फांसी की सजा अवश्य दें अब उधर जैसे ही मंत्री ने सुना, कि यह सुन्दरी मुझे अपना चोर बता रही है, तो मंत्री कहने लगा, महाराज, मैं कसम खाकर कहता हूँ, कि मैं इसका कभी कुछ नहीं चुराया है, मैंने इस औरत को आज तक कभी देखा ही नहीं है, तो मैं चोरी कैसे कर सकता मैं आज तक इसकी शकल ही नहीं देखी है, अब भगवान विश्नु कहते हैं, लक्ष्मी जैसे ही मंत्री ने कहा, कि मैं सुन्दरी की आज तक शकल ही नहीं देखी है, तो वह सुन्दरी कहने लगी महाराज, यह मंत्री मुझे जानता नहीं है, तो आप इसे यह पूछो, य सोने की चेन और कतार कहां से लाया था मैं उस नौकर की पत्नी हूँ जो आपके यहां पर नौकरी करता है और आप मेरे निर्दोष पती को फांसी चड़ने वाले हैं अब मैं आपको पूरी दास्ता सुनती हूँ यह जो आपका मंत्री है इसने मेरे पास में अपनी एक औरत को भेज करके मेरी जांग के तिल का पता लगाया और उसी ने यह चैन और कतार चुरा करके इसको लाकर के दी और आपके मंत्री के द्वारा भेजी गई जब मेरे घर पर आई थी तो उसने मुझसे कहा था कि वह मेरे पती की बुआ है और वह पहली बार आई है इसलिए मैं उसको पहचान नहीं सके और महाराज जिस प्रकार मैंने उस स्त्री को अपने यहाँ पर बहुत बड़ा सम्मान दिया और अपने घर पर उसके ठहरने की व्यवस्था की और इस प्रकार उस नौकर की पतिवरता स्त्री की बात को सुन करके राजा ने उसे औरत को बुलाया फिर उस दलाल औरत ने राजा को सारी सच्चाई बता दी जिससे राजा ने उस नौकर को रिहा कर दिया और मंत्री को फांसी पर चढ़ा दिया भगवान विश्नु कहते हैं लक्ष्मी इस प्रकार उस नौकर की पतिवरता स्त्री ने अंत में राजा से कहा महाराज, मैं अपने पती से बहुत प्यार करती हूँ मैं चरित्रवान स्त्री हूँ कभी भी मैं अपने पती का नाम तक अपने मुँह से नहीं लेते भगवान विश्नु कहते हैं लक्ष्मी मेरी कहानी पूरी होती है अब तुम अपने तीनों प्रश्नों के उत्तर सुनो तुमारा पहला प्रश्न था कौन सी स्त्री समय से पहले विधवा हो जाती है तो जो स्त्रियां अपने पती का नाम लेती है वह समय से पहले विधवा हो जाती है क्योंकि पती का नाम लेने से पती की उम्र कम हो जाती है और समय से पहले ही उनके पती की मृत्यू हो जाती है ऐसी स्त्रियां जो की नाम लेती हैं, समय से पहले ही विधवा होकर के दुखी जीवन जीती है। बस यही राज की बात है कि तुम जिन तीन सहेलियों की बातें कर रही थी, उन में से दो विधवा थी और एक यह नौकर की पत्नी थी। जो पतिवरता स्त्री थी यह पतिवरता स्त्री कभी भी अपने पती का नाम मुह से नहीं लेती थी और उधर वह दो स्त्रियों जो विधवा होकर जीवन दुखी होकर जी रही हैं, वह हमेशा अपने पती का नाम लेकर ही बुलाती थी। जिसकी वजह से उनके पती की उम्र कम हुई और फिर वह दोनों स्त्रियां समय से पहले ही विधवा हो गई और आज वह दुखी जीवन जी रही है इसलिए कभी भी स्त्रियों को अपने पती का नाम अपने मूं से नहीं लेना चाहिए अब तुम्हारा दूसरा प्रश्न था कौन सी स्त्री को जीवन में कभी सुख नहीं मिलता है तो समझ लो जो स्त्रियां अपने पती के बिना अनुमती के किसी तीर्थ स्थान या उत्सव में जाती है उनके जीवन में कभी सुख नहीं आता ऐसी स्त्रियां जीवन पर दुखी रहती हैं और उन्हें पती का कभी प्रेम नहीं मिलता भगवान विश्णु कहते हैं लक्ष्मी तुम्हारा तीसरा प्रश्ण था कि ऐसी कौन सी चीज है जो एक पत्नी अपने पती को मांगने से भी नहीं देती तो समझ लो गाली है एक चरित्रवान स्त्री कभी अपने पती को गाली नहीं दे सकती और जो स्त्री गाली देती है वह स्त्री कभी चरित्रवान नहीं होती और ऐसी स्त्री जीवन भर रोती है उसके जीवन में कभी सुख नहीं आते और समय से पहले ही ऐसी स्त्री विधवा हो जाती है मित्रो, इस प्रकार कहानी सुनने के बाद में माता लक्ष्मी पूरी तरह से अपने तीनों प्रश्णों से संतुष्ट होकर कहती है प्रभु वास्तव में जो स्त्री चरित्रवान होती है, वह कभी दुखी जीवन नहीं जीती है क्योंकि ऐसे घर में लक्ष्मी का वास होता है और वह घर धन धान्य से हमेशा भरपूर बना रहता है ऐसी स्त्रियां हमेशा घर को स्वर्ग बना देती हैं तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें वीडियो को लाइक करें और दोस्तों सच्ची श्रद्धा से कमेंट में जरूर लिखें जय श्री राम, जय हनुमान साथी देवों के देव हर हर महादेव सदैव आप पर अपनी कृपा बनाए रखें धन्यवाद